हेलो, नमस्ते, प्रणाम, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सब? आई होप सब हैप्पी होंगे, हेल्दी होंगे एंड ऑफ कोर्स स्माइलिंग होंगे। Welcome to Divine Guidance channel. मैं फिर आ गई हूँ आप सबके साथ एक ऐसा टॉपिक लेके आज। तो चलिए सुनते हैं क्या है आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है what is unconditional love. प्यार बिना शर्तों के, बिना कोई अपेक्षा के, क्या है ये? क्या वाकई ही ऐसा कोई प्यार होता है क्या आज की दुनिया में? तो चलिए सुनते हैं। बहुत सारे लोग प्यार करते हैं रिश्तों में, अपने ओहदे से, अपने काम से, अपने आप से। तो क्या ये प्यार शर्त के साथ है कि ऐसे होगा तो मैं ऐसा करूँगा, वैसे होगा तो मैं वैसे करूँगा, ये होगा तो ही मैं प्यार करूँगा, वो होगा तो ही मैं प्यार करूँगा? क्या ये प्यार प्यार है? नहीं, ये प्यार तो शर्तों वाला प्यार है, ये तो सौदा है। जैसे हम कहते हैं ना कि कोई आपसे अगर प्यार करता है और आपको चेंज करने की कोशिश करता है, आपको बदलने की कोशिश करता है, तो वो प्यार नहीं है, वो एक सौदा है, एक बिजनेस डील है। मैं कहूँगी कि आप अगर ऐसे करेंगे तो ही मैं आपसे प्यार करूँगा। तो क्या मतलब है? कौन करता है हमसे अनकंडीशनल प्यार? हमसे अनकंडीशनल प्यार करते हैं परम पिता परमेश्वर। हम कुछ भी करें, हम क्या भी करें, हम जहाँ भी रहें, हम जैसे भी रहें, हम चाहे गलत करें चाहे सही करें, फिर भी परम पिता परमेश्वर हमें बहुत प्यार करते हैं। क्यों करते हैं परम पिता परमेश्वर हमें बहुत प्यार? क्या मतलब है उनका हमसे? क्या चाहते हैं वो हम हमसे? कुछ नहीं चाहते हैं आपसे, फिर भी आपको प्यार करते हैं, क्योंकि हम सब परम पिता परमेश्वर के बच्चे हैं। जैसे माँ-बाप अपने बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, उससे कई गुना ज़्यादा परम पिता परमेश्वर हमसे प्यार करते हैं। That is unconditional infinite love. बिना कोई शर्त के, बिना कोई अपेक्षा के, एक आवाज़ आप दो भगवान को, भगवान आपके सामने प्रकट हो जाते हैं। ये शक्ति है और ये प्यार की शक्ति ही पूरी ब्रह्मांड का सत्य है। Love is the universal language. हर चीज़ में प्यार, आप अनकंडीशनल अगर आप प्यार करेंगे तो आपको इस जीवन में क्या, आप जब इस जीवन को छोड़ के परमपिता परमेश्वर के पास भी चले जाएंगे तो वहाँ एक ऐसी जगह, ऐसा स्थान आपको मिलेगा जो आप कभी अपने मन से सोच भी नहीं सकते हैं, इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं।
थोड़ा सा अगर आपको कोई कह दे कि वो आपसे बहुत प्यार करते हैं तो एक ऐसी चीज़, एक ऐसा केमिकल रिएक्शन हो जाता है माइंड में कि ऐसा लगता है कि हम कितने भाग्यशाली हैं, हम कितने ब्लेस्ड हैं, हम कितने ग्रेटफुल अपनी ज़िंदगी के लिए हैं। The moment anyone speaks to you and talks to you in a very loving manner, आपको ऐसा लगता है आपकी ज़िंदगी यही सार्थक हो गई है। तो सोचिए, भगवान तो बहुत प्यार करते हैं हमसे, लेकिन हमारे पास कुछ सेकंड भी नहीं होते हैं भगवान के लिए कि हम उन, उनसे बातें कर सकें, उनके लिए वक्त थम जाए हमारे, हमारे पास। हम इतने ही ज़्यादा अपनी ज़िंदगी में व्यस्त होते चले हैं कि पाँच मिनट या कुछ सेकंड भी नहीं मिलते हैं कि हम भगवान से बातें करें। मोबाइल उठाते हैं, टेक्स्ट करते हैं, चैट करते हैं, सोशल मीडिया को सर्व करते हैं, भगवान से बातें करने के लिए कुछ सेकंड भी नहीं है। तो कितने हम सेल्फिश होते चले हैं। तो अगर हम सेल्फिश होते चले हैं तो क्या हमारे अंदर एक ऊर्जा प्यार की बहेगी? नहीं, रुकती रहेगी, क्योंकि हमारे अंदर अपेक्षा बढ़ती चली जाएगी। हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स है, कॉज एंड इफेक्ट है। कोई भी चीज़ आप करेंगे मतलब के साथ करेंगे तो सामने वाला भी आपके साथ मतलब से ही रहेगा। प्यार करिए बिना सोचे समझे कि उनका व्यवहार जैसे भी हो, वो कुछ भी आपके साथ करें, फिर भी आप प्यार करोगे बिना शर्तों के, बिना अपेक्षा के, अनकंडीशनल प्यार करोगे, क्योंकि आप Unconditional Love से ही पैदा हुए हो। भगवान आपको Unconditional Love करते हैं, बहुत प्यार करते हैं परमपिता परमेश्वर। आप आज अगर इस दुनिया में हो, इस, इस जीवन में अगर आप आए हो, बहुत आपने कर्म खराब किए हैं, फिर भी आपको जीवन दिया गया है, फिर भी बहुत सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में अच्छी है, आप अच्छे दिखते हो, अच्छी सा अच्छा घर है, अच्छा परिवार है, अच्छे दोस्त है, सांस ले रहे हो, जीवन में हर चीज़ बहुत अच्छी है, फिर भी आपका नज़रिया ये होता है कि मेरी किस्मत ख़राब है। क्यों ये सब बातें आती है? ये सब बातें इसीलिए आती है कि कहीं ना कहीं हम खुद को भूल चुके हैं और अब हम एक ऐसी ऊर्जा में रहते हैं जहाँ पे हम बहुत अपेक्षाएं रखते हैं दूसरों से। हम वो अपेक्षा के जंजाल में फंसे हुए हैं। हम चाहते ही नहीं हैं कि हम खुद को अनकंडीशनल प्यार करें। हम चाहते हैं बाहर से कोई आए और हमें अनकंडीशनल प्यार करें। ये कैसे मुमकिन है? जो अं-, अंदर है वो ही बाहर रिफ्लेक्ट होता है। जैसे आप मिरर के सामने अगर खड़े हो गए, आईने के सामने, आईना आपको वही दिखाएगा जो आप हो।
तो अंतर मन से बाहर वालों को सब ऊर्जा मिलती है। आप जैसा सोचते हो वैसी ऊर्जा मिलती है। आप अगर कंडीशंस के साथ प्यार करोगे, शर्तों के साथ आप प्यार करोगे, तो सामने वाला भी आपके साथ शर्तों के साथ प्यार करेगा। आप अनकंडीशनल प्यार करोगे तो सामने वाला भी आपके साथ अनकंडीशनल प्यार करेगा। ये एक ऊर्जा है। Everything is about energy, vibration, feelings, emotions, and everything starts within you and ends within you. आपके अंदर ही सब कुछ शुरुआत होती है, आपके अंदर ही सब कुछ खत्म होता है। एक इंसान आया है दुनिया में, वो इंसान जाएगा दुनिया से। अकेले आए हैं, अकेले ही जाएंगे। साथ हमेशा एक ही है हमारे साथ, वो है परमपिता परमेश्वर। बाकी जीवन में जितने रिश्ते हैं वो यहीं छूट जाने हैं, चाहे माँ बाप हो, चाहे भाई बहन हो, चाहे हस्बैंड वाइफ हो, चाहे दोस्त हो, चाहे कोई भी क्यों ना हो, सारे रिश्ते आपने यहीं छोड़ देने हैं। एक रिश्ता जो आपका बहुत पक्का है वो है परमपिता परमेश्वर के साथ। तो बनिए परमपिता परमेश्वर जैसे बन सकते हैं, बिल्कुल बन सकते हैं। क्यों? क्यों? क्योंकि हम उन्हीं की औलाद है, हम उन्हीं के बच्चे हैं, पूरा संसार उन्हीं से चल रहा है। तो प्यार करेंगे शर्तों के साथ तो अगला भी प्यार करेगा शर्तों के साथ। जीवन ऐसे जी जिया कीजिए जैसे परमपिता परमेश्वर चाहते हैं। लेकिन कैसे पता चलेगा परमपिता परमेश्वर क्या चाहते हैं? वो जब ही पता चलेगा जब आप खुद को पूरी तरीके से एक्सेप्ट करेंगे, खुद को पूरी तरीके से कहेंगे कि मैं जैसा हूँ, जहाँ हूँ, जिस भी हालत में हूँ, खुश हूँ और खुद को बहुत अनकंडीशनल प्यार करता हूँ। Full stop. इसके अलावा कुछ भी नहीं। जितना आप बोलेंगे उतना शक्ति आप पाएंगे, आपके अंदर रेडिएट हो रही है, आपके अंदर शक्ति बढ़ती जाती है। कोई कितना भी बीमार अगर क्यों ना हो, अगर वो खुद को कहे कि मैं खुद से बहुत प्यार करता हूँ, तो सेल्स जो होते हैं ना, आपके सेल्स रिसीव करते हैं आपके एक एक विचारधारा को, तो सारे सेल्स मल्टीप्लाई होने शुरू हो जाते हैं, तो बीमारी वो शरीर को छोड़ देती है। इतना पावर है इसमें। लेकिन इसको जानने के लिए पहले खुद को एक्सेप्ट करना बहुत ज़रूरी। जब तक आप एक्सेप्ट नहीं करेंगे ना, तो आप कंडीशंस में जिएंगे, और कंडीशंस इज नॉट गुड. जैसे जैसे आप कंडीशंस प्लेस करते रहेंगे ना, आपका जो मन है ना वो कंडीशनल हो जाएगा। कंडीशनल का मतलब हर चीज़ में शर्त रखेगा, ऐसे होगा, कमरा ऐसे होगा तो ही मैं सोऊंगा, अगर घर ऐसे होगा तो ही मैं ये घर में रहूंगा, अगर सारे लोग मुझे रिस्पेक्ट देंगे तो ही मैं बात करूंगा। तो ये सारी शर्तें हैं। तो निकलिए ये जंजाल से। Conditions is not good in life.
Be in the energy of unconditional flow. Unconditional means जहाँ पे आप हर चीज सरेंडर कर देते हो कि मैं भगवान का बच्चा हूँ, जो भी होगा मेरे साथ बहुत अच्छा होगा, हमेशा अच्छा होगा। जहाँ मैं कदम रखूँगा वहाँ वहीं से मेरी शुरुआत होगी अच्छाई की। जहाँ भी मैं जाऊँगा सब लोग मुझे प्यार करेंगे क्योंकि मैं सब लोगों से प्यार करता हूँ। कोई कंडीशंस नहीं, कोई बिहेवियर पैटर्न नहीं, कुछ नहीं। कहीं पे भी अपने आप को ब्लॉक मत करिए। किसी ने आपको कॉल नहीं किया, किसी ने किसी ने पूछा नहीं, कोई बात नहीं, आप कॉल करिए, आप पूछिए, इनिशिएटिव लीजिए। Feel the privilege in taking the initiative. हमेशा ये चीज़ की एक्सपेक्टेशंस बनेंगे, हाँ ये ऐसे नहीं करते, वो वैसे नहीं करते, तो हम सारी जिंदगी अपने मन को एक्सपेक्टेशंस के मोड में डाल देंगे। Remove that expectations and be in the flow flow of acceptance. बहुत ज़रूरी है। If you want to be the energy of unconditional love, first be a giver to your own self. खुद को दीजिए अनकंडीशनल प्यार, जैसे हैं, जहाँ हैं, जिस भी हालत में हैं, अपने आप को प्यार की ऊर्जा में पाएं बहुत ज़्यादा, क्योंकि भगवान आपसे बहुत प्यार करते हैं। जैसे ही आप कहेंगे कि मैं खुद से बहुत प्यार करता हूँ, आप पाएंगे आपके अंदर एक अलग ही ऊर्जा रेडिएट हो गई है। Morning time is the best time to do this exercise और प्रैक्टिस। आप मॉर्निंग में जब उठें तो खुद को कहिए कि मैं खुद से बहुत प्यार करता हूँ। दो तीन बार कहिए, जोर से कह सकते हैं, जोर से कहिए, अंतर मन की आवाज़ को जोर से महसूस करिए अपने पूरे शरीर में। जब आप कुछ भी चीज़ बोलते हैं तो अपने पूरे शरीर में उसका उसका एक कंपन होता है, एक वाइब्रेशन होता है, एक वाइब्रेशन जैसी ऐसी एक फीलिंग जाती है, ऐसा लगता है जैसे शॉर्ट सर्किट चला गया है। तो एक हैप्पीनेस के जो हार्मोन्स होते हैं ना, वो एक्सट्रीम मात्रा में फ्लो होते हैं जब आप खुद को एक्सेप्ट करते हैं। तो करिए, ये बहुत आसान है, इट्स वेरी इजी। और अगर आप इसमें डीप गाइडेंस चाहते हैं तो please do not hesitate to WhatsApp me. मैं आपको सारे पैटर्न्स बताऊंगी जो रिमूव हो सकते हैं, जो कंडीशन माइंड है उसको कैसे हम अनकंडीशनल माइंड में लेके आ सकते हैं, अपने मन को बिना शर्तों के हम कैसे बना सकते हैं। ये बहुत ईजी टेक्निक्स है, बट जैसे, जैसे मैं कहती हूँ, minimum 11 days and maximum 90 days to follow, because एक रिदम बनता है over a period of time और आपकी वो हैबिट में टर्न हो जाता है। तो मैं चाहती हूँ 90 डेज करिए कोई भी प्रैक्टिस, और कोई भी जो भी प्रैक्टिस आप शुरू कर रहे हैं, one practice at one time करिए, ताकि ये इम्प्लीमेंटेशन पूरा पुख्ता हो जाए, फिर नेक्स्ट स्टेप पे जाइए। तो करिए फॉलो, एंड जब तक बहुत खुश रहिए, बहुत हैप्पी रहिए, सबको दुआएं दीजिए एंड शुरुआत खुद से कीजिए। Thank you for watching this video. नमस्ते, प्रणाम।